हेलो फ्रेंड्स, विलकम टू मा यूटूब चैनल पर हाई गुरू जी आज हम बात करेंगे how to find LCM और factorials आपको तो पता हुआ कि हमनों factorial कैसे निकालते हैं अगर हम लोग वह 5 का factorial निकालना होगा तो हम लोग 5 x 4 x 3 x 2 x 1 करेंगे अगर 4 का निकालना होगा तो 4 x 3 x 2 x 1 करेंगे तो हमें LCM निकालने के लिए बस factorial निकालने आना चाहिए जैसे हमने यहाँ पर question लिया है find the LCM of 5 factorial, 6 factorial and 7 factorial इसका हमें LCM निकालने से पहले हमें इसमें जो factorial सबसे चोटा है यहाँ पर 5 factorial सबसे चोटा है तो हम 5 factorial को वैसे ही छोड़ देंगे और जो factorial बड़ा है उसे हम तोड़ेंगे यहाँ पर 6 factorial और 7 factorial को हमें तोड़ना है और तोड़के 5 factorial तीनों में common करना है जैसे LCM of 5 factorial 6 factorial 7 factorial is equal to 5 factorial 6 factorial कम तोड़ेंगे तो इसको हम लोग यहाँ लिए सकते है 6 into 5 factorial तो कि 6 का factorial होता है 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 तो इतना तो 5 का factorial है और इतना 6 का है तो हम लोग यहाँ आप है 6 into 5 factorial लिख सकते हैं और 7 का factorial हम लोग 7 into 6 into 5 factorial लिख सकते हैं हमें यहाँ पर 5 common करना है इसलिए हम लोग यहाँ पर 5 तीन बार हमें लिखना पड़ेगा हमने यहाँ पर 5 factorial common ले लिया तो बचा into LCM of यहाँ पर 6 यहाँ पर 7 और 6 बचा 7 into 6 अब हमें इसका LCM निकालना है हमें यहाँ पर 6 और 7 into 6 42 का LCM निकालना है 6 और 42 का हम लोग LCM निकालना है तो तो हम लोग therefore 5 factorial into इतना का LCM निकालना है फोर्टी तू अब हम अगर 42 को तोड़ेंगे तो 5 factorial into 7 into 6 लिख सकते हैं और 7 into 6 into 5 factorial is equal to होता है 7 factorial अब हम आते हैं second question में इसमें 6 factorial से 1 factorial और 8 factorial का LCM निकालना है इस question को भी हम इसी question जैसे करेंगे इसमें सबसे छोटा 6 factorial है तो हमें 6 factorial तीनों factorial मिलाना पड़ेगा यहां पर हम solve करेंगे LCM of 6 factorial 7 factorial 8 factorial is equal to 6 factorial 7 factorial को मुलिख सकते हैं 7 into 6 factorial और 8 factorial को मुलिख सकते हैं 7 into 6 sorry 8 into 7 into 6 factorial अब हमें इसमें 6 factorial कॉमा लेना है तो अगर हम इसमें 6 factorial कॉमा लेंगे तो हमारा 6 factorial into LCM of 1 into 7 यहां पर बचा और यहां पर 8 into 7 बचा अगर हम इसका LCM निकाल लें तो 7 8 या 56 इसका LCM आ जाएगा तो हम लिख लेंगे 6 therefore 6 factorial into 56 अब हम 56 को तोड़ेंगे तो 6 factorial into 7 into 6 sorry 7 into 8 अब हम यहां पर 8 factorial होता है 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 ठीक है और यहां पर हमारा है 6 factorial into 7 into 8 तो इतना हमारा 6 के factorial हो जाएगा और यहां पर लिख सकते हैं 8 into 7 into 6 factorial तो यह हो जाएगा 8 factorial so LCM is equal to 8 factorial thanks for watching this video friends अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे like and comment जरूर करें हमारा चैनल पढ़ाई गुरुजी को सब्सक्राइब कर बिल आइकन जरूर पिस करें करें